हेलो welcome, मैं हूं अरुण कुमार यादव और इस वीडियो में हम रिवाइज करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर एट जिसका नाम है Quadrilaterals. और इससे पहले के जो चैप्टर्स हैं जिनकी रिवीजन वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले हम वो बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे यहाँ पर जो इस चैप्टर के लिए ज़रूरी है, ठीक है ना। आपकी एनसीईआरटी के एंड में जो समरी दी गई है उसका एक एक पॉइंट मैं यहाँ पे पहले डिस्कस करूंगा ताकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता लग जाए, बेसिक नॉलेज हो जाए आपको कि क्या क्या आपको आना चाहिए ताकि आप इस चैप्टर के क्वेश्चन कर पाओ, ठीक है। तो एक एक करके इन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। देखो, सबसे पहला जो हमें पॉइंट पता होना चाहिए इस चैप्टर को करने के लिए वो क्या है, वो है sum of angles of a quadrilateral is 360 degree. मतलब क्या है, मतलब ये है कि आपके पास किसी भी टाइप का क्वाड्रिलेटरल हो, ठीक है, हो सकता है ये रोम्बस हो, रेक्टेंगल हो, स्क्वायर हो, पैरेललोग्राम हो, कुछ भी हो, ठीक है, बस ये रेक्टेंगल होना चाहिए। किसी भी टाइप का आपके पास रेक्टेंगल है, मान लीजिए ए बी सी डी एक रेक्टेंगल है, तो जो इसके एंगल्स हैं इनका जो सम आता है वो कितना आता है, 360 डिग्री आता है। ये आपको पता होना चाहिए। कहने का मतलब है angle A, angle B plus angle C plus angle D, इन चारों एंगल्स को अगर हम जोड़ेंगे तो हमारा आंसर आएगा 360 डिग्री, ठीक है। तो पहली बात तो आपको ये याद होनी चाहिए कि ये जो एंगल्स हैं, ठीक है, चारों एंगल्स क्वाड्रिलेटरल के, इनका सम कितना आता है, 360 डिग्री आता है, ठीक है। तो ये बात आप याद रखना। दूसरा पॉइंट हमें क्या पता होना चाहिए, देखो दूसरा पॉइंट है a diagonal of a parallelogram divides it into two congruent triangles. मतलब कि अगर हमारे पास एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, ये मान लो हमारे पास एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी और इसका आप एक डायगोनल ड्रॉ करो, ठीक है, मान लो ए सी इसका एक डायगोनल है, ठीक है, और ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम। तो जो पैरेललोग्राम का डायगोनल होता है वो इसे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में बांट देता है, मतलब ये नीचे वाला ट्रायंगल इस ऊपर वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट होगा, ठीक है, आपको ये बात याद रखनी है, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या है, तीसरी चीज़ या तीसरा पॉइंट जो हमें यहाँ पे याद रखना है उसमें लिखा गया है कि भाई पैरेललोग्राम की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो पहला इन्हें parallelogram opposite sides are equal, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा कि अगर हमारे पास एक पैरेललोग्राम है तो इसकी जो अपोजिट साइड्स होंगी, जैसे कि मान लीजिए ए बी सी डी, ठीक है, ये ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम, ठीक है, ये पैरेललोग्राम का निशान है, तो ये एक पैरेललोग्राम है अगर, तो जो इसकी अपोजिट साइड्स होंगी, मतलब ये वाली साइड इसके अपोजिट है, आमने सामने की साइड क्या होंगी, बराबर होंगी। यहाँ पे अपोजिट का मतलब क्या है, आमने सामने, और इसी तरह से ये वाली साइड इसके बराबर होगी, ठीक। इसके बाद अपोजिट एंगल्स भी बराबर होते हैं पैरेललोग्राम में। कहने का मतलब है अपोजिट एंगल का कि आमने सामने वाले एंगल, मतलब ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर होगा और ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर होगा, ठीक है।
तो मतलब पैरेललोग्राम में अपोजिट साइडें बराबर होती हैं और अपोजिट एंगल्स भी बराबर होते हैं, ठीक है। यहाँ से एक बात और आप याद रखना कि अपोजिट साइड्स बराबर होने के साथ साथ पैरेलल भी होती हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे याद रखना है जो डायगोनल होते हैं, ठीक है, पैरेललोग्राम के जो डायगोनल होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो डायगोनल है उनके बाइसेक्ट करने का क्या मतलब है कि अगर मान लो यहाँ पर ये ए सी एक डायगोनल है और ये बी सी एक डायगोनल है और ये इस पॉइंट पे बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, यानी काटते हैं ओ पे, तो बाइसेक्ट का मतलब होगा जो डी ओ है वो बी ओ के बराबर होगा और जो ए ओ है, ठीक है, ये टुकड़ा ये सी ओ के बराबर होगा, यानी इस टुकड़े के, ठीक है। तो जो पैरेललोग्राम के डायगोनल होते हैं वो एक दूसरे को आधा आधा काट देते हैं, यानी कि बाइसेक्ट कर देते हैं, ठीक है। ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद अगली प्रॉपर्टी देखते हैं क्या है, ठीक है। अगली प्रॉपर्टी यानी कि जो चौथी प्रॉपर्टी है, इसमें क्या बोला गया, देखो इसमें बोला गया है कि कोई भी क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम होगा अगर या तो ये वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर दे पहली वाली को। पहली कंडीशन क्या है, अपोजिट साइड्स आर इक्वल, मतलब जो दोनों जोड़े हैं अपोजिट साइड के वो इक्वल हो जाएं। कहने का मतलब है कि मान लो ये क्वाड्रिलेटरल है, अगर ये साइड इसके बराबर है और ये साइड इसके बराबर है, मतलब दोनों जोड़े आपस में अगर बराबर हैं, ठीक है, मतलब कि अगर ये ए बी सी डी है तो अगर हमें ये पता है कि जो ए बी है वो सी डी के बराबर है और जो ए डी है वो बी सी के बराबर है, ठीक है, ये दोनों ही बातें अगर हैं तो पक्की बात है कि ये पैरेललोग्राम बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो कहीं पैरेलल नहीं बोला, लेकिन अगर दोनों जोड़ के बारे में हमें पता है कि ये इसके बराबर है ये इसके बराबर है, तो पक्की बात है ये पैरेलल भी होंगी, ठीक है, अगर ये क्वाड्रिलेटरल बन रहा है तो। तो पक्की बात है कि अगर दोनों जोड़े हमें बराबर दिख रहे हैं तो ये पैरेललोग्राम होगा, ठीक है। दूसरा क्या है, इसी तरह से अगर दोनों जोड़े पैरेलल हों, ठीक है, अगर ऐसा ना हो, आपको सिर्फ इतना पता हो कि जो ए बी है वो उसके अपोजिट साइड के पैरेलल है और जो सी डी है, ठीक है, उसके पैरेलल हो गया, और जो ए डी है और जो ए डी है वो पैरेलल है बी सी के, ठीक है, भले ही आपको ना पता हो इक्वल है कि नहीं, लेकिन अगर ये पैरेलल हैं दोनों जोड़े, ठीक है, तो आपको अगर इक्वल वाली बात ना भी पता हो तो भी आप बोल सकते हो कि अगर दोनों जोड़े पैरेलल हैं तो पैरेललोग्राम ही बनेगा, यानी जब एक दूसरे को काटेंगे तो इक्वल साइड ही आएंगी, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो क्या है, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ये तो हमने ऊपर भी देख लिया था कि पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल बराबर होते हैं, ठीक है। तीसरी बात क्या है, डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, ठीक है, डायगोनल क्या करते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ये भी हमने देख लिया था, ठीक है। अगला क्या है, a pair of opposite side equal and parallel, ठीक है, ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमें सिर्फ एक ही जोड़े के बारे में पता है, जैसे यहाँ पे अगर दोनों जोड़ों के बारे में आपको पता है तो दोनों जोड़े बराबर हैं तो पैरेललोग्राम, या फिर दोनों जोड़े पैरेलल हैं तो पैरेललोग्राम। लेकिन क्या होगा अगर हमें सिर्फ एक जोड़े के बारे में पता हो, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ इसकी, ठीक है, सिर्फ एक पेयर के बारे में पता हो। जैसे कि मान लीजिए ठीक है, ज़्यादातर हम क्वेश्चन में यही कॉन्सेप्ट यूज़ करने वाले हैं। जैसे कि ए बी सी डी है, आपको सिर्फ कोई एक अपोजिट जोड़े के बारे में पता हो कि ये दोनों चीज़ें बराबर हैं, ठीक है, यानी कि जो ए बी है वो सी डी के बराबर है। अब मान लो आपको बी सी और ए डी के बारे में कुछ नहीं पता, सिर्फ इस जोड़े के बारे में पता है कि ये पैरेलल भी है, ठीक है, यानी कि ये क्या है, A B is parallel to C D, ये पैरेलल भी है और बराबर भी है। मतलब अगर किसी क्वाड्रिलेटरल में कोई एक पेयर पैरेलल भी हो और बराबर भी हो, ठीक है, पैरेलल भी हो और बराबर भी हो, यानी अपोजिट साइड जो हो इक्वल भी हो और पैरेलल भी हो, तब भी ये क्या होता है, तब भी ये पैरेललोग्राम होता है, आपको याद रखना है। मतलब कि अगर हमें सिर्फ एक जोड़े के बारे में नॉलेज है कि वो आपस में पैरेलल भी हैं बराबर भी हैं, तो वो पैरेललोग्राम होगा, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि अगर एक जोड़े के बारे में है तो दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए, तब हम उसको पैरेललोग्राम बोलेंगे, ठीक। और ये प्रॉपर्टी आप याद रखना, बहुत जगह हम यूज़ करेंगे। अब इसके बाद आ जाओ जरा पांचवें पॉइंट पे। पांचवा पॉइंट क्या कहता है, देखो पांचवा पॉइंट कहता है कि diagonals of a rectangle bisect each other and are equal and vice versa. मतलब क्या कि जो रेक्टेंगल है, आप रेक्टेंगल जानते हैं, ठीक है, रेक्टेंगल में अपोजिट साइड बराबर होती है, अपोजिट साइड क्या होती है बराबर, और हर एक एंगल 90 डिग्री का होता है। कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का। तो ये रेक्टेंगल है। तो यहाँ बोला गया कि जो रेक्टेंगल होगा उसके जो डायगोनल्स होंगे, ठीक है, रेक्टेंगल के जो डायगोनल होंगे, जैसे कि एक डायगोनल ये हो गया, एक डायगोनल ये हो गया, ये दोनों पहली बात तो बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए ये ए बी सी डी है, बीच वाला पॉइंट ओ है, तो बाइसेक्ट का मतलब हो गया ए ओ जो होगा वो सी ओ के बराबर होगा, और जो डी ओ होगा, ठीक है, जो डी ओ होगा, ठीक है, ये चीज़ ये बी ओ के बराबर होगी, यानी इसके। और दूसरी बात, ये डायगोनल आपस में भी इक्वल होंगे, ठीक है, आपस में भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। मतलब पूरा का पूरा ए सी, पूरा का पूरा ए सी किसके बराबर होगा, बी डी के बराबर होगा। कब, जब ये एक रेक्टेंगल है, ठीक है, क्या है ये, रेक्टेंगल, ठीक है। तो रेक्टेंगल के डायगोनल आपस में बराबर होते हैं और बाइसेक्ट करते हैं, मतलब ए ओ बराबर ओ सी होगा, ओ बी बराबर ओ डी होगा, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया। अब देखो जो अगली प्रॉपर्टी है, यानी कि प्रॉपर्टी नंबर सिक्स, इसमें क्या बोला गया है कि जो डायगोनल्स होते हैं रोम्बस के, ठीक है, वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को राइट एंगल पे एंड वाइस वर्सा, ठीक है। किसके डायगोनल की बात की जा रही है, रोम्बस के। तो रोम्बस आपको कैसा नजर आता है, ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसकी चारों साइडें बराबर हों वो रोम्बस है, ठीक है। मतलब कि ये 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 चारों साइडें अगर बराबर होंगी तो जो ए बी सी डी है वो एक रोम्बस बन जाएगा। अब क्या बोला गया यहाँ पे कि जो रोम्बस है इसके डायगोनल पहली बात तो एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे क्या करेंगे ये एक दूसरे को? बाइसेक्ट। और कहाँ पर बाइसेक्ट करेंगे? राइट एंगल पे, ठीक है। मतलब कि अगर ये पॉइंट मान लो ओ है, ठीक है, तो ये एंगल 90 होगा, ये एंगल भी 90 होगा, ये भी 90 होगा और ये एंगल भी 90 होगा, ठीक है। 90 पे काटते हैं। दूसरी बात बाइसेक्ट करते हैं, मतलब ये टुकड़ा इस टुकड़े के बराबर ए ओ बराबर सी ओ और ये टुकड़ा यानी कि डी ओ इस टुकड़े यानी बी ओ के बराबर होगा। कब? जब ए बी सी डी क्या है? एक रोम्बस है। क्या है? रोम्बस, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। इसी तरह से जो अगली प्रॉपर्टी है यानी कि प्रॉपर्टी नंबर सात, इसमें क्या बोला गया है कि जो स्क्वायर होता है उसके जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे राइट एंगल पे और इक्वल भी होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर स्क्वायर कैसा होता है? एक ऐसा रोम्बस जिसका हर एक एंगल 90 हो जाए, ठीक है, एक एंगल 90 होगा तो हर एक 90 हो जाएगा रोम्बस का, ठीक है, उसको स्क्वायर बोलते हैं। मतलब स्क्वायर में भी रोम्बस की प्रॉपर्टी तो होंगी होंगी, चारों साइडें बराबर होंगी, ठीक है, और हर एक एंगल 90 होगा। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि जो स्क्वायर होगा, ठीक है, जैसे मान लो ए बी सी डी अगर एक स्क्वायर है, पहली बात तो स्क्वायर के डायगोनल्स बराबर होते हैं, यानी कि जो ए सी होगा वो बराबर होगा बी डी के, ठीक है, पहली बात तो ये होती है। दूसरी बात, अगर मान लो ये पॉइंट ओ है तो डी ओ, ठीक है, डी ओ बराबर होगा बी ओ के, यानी ये बाइसेक्ट करते हैं, और सी ओ बराबर होगा ए ओ के। और अगली बात क्या कि ये सारे एंगल 90 के होंगे, ठीक है, यानी कि 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक। तो मतलब ये भी आपको समझ में आ गया कि जो डायगोनल होते हैं स्क्वायर के बाइसेक्ट करेंगे एक दूसरे को, ठीक है, राइट एंगल पे 90 होगा ये, और आपस में इक्वल भी होंगे, ठीक है, जैसे कि ये। तो चलो अब ये समझ में आ गया। तो आठवीं प्रॉपर्टी देखते हैं, जो एट्थ प्रॉपर्टी है इसमें क्या लिखा गया है, ठीक है, इसमें क्या बोला गया, बेसिकली ये मिड पॉइंट थ्योरम है, ठीक है। इस थ्योरम का प्रूफ मैंने दो दिन पहले अपलोड किया था, हो सकता है आपने देखा हो, नहीं देखा होगा तो देख लेना। यहाँ पर मैं प्रूफ नहीं कराऊंगा इस थ्योरम का, जस्ट आपको समझाऊंगा कि ये कहती क्या है। इसमें क्या बोला गया देखो, इसमें बोला गया है the line segment joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side and is half of it, ठीक है। क्या है ये मिडल मिड पॉइंट थ्योरम, ठीक है। तो ये क्या बोलती है कि अगर हमारे पास एक ट्रायंगल है, ठीक है, पहली बात क्या होनी चाहिए, हमारे पास एक ट्रायंगल होने चाहिए। तो अगर हमारे पास एक ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल बोल देते हैं कि चलो ए बी सी है, ट्रायंगल का नाम क्या है, ए बी सी। तो इसमें बोला गया है वो लाइन सेगमेंट जो ज्वाइन करेगा मिड पॉइंट्स को किन्हीं भी दो साइड के। तो मान लेते हैं ये मिड पॉइंट है ए बी का और ये मिड पॉइंट है ए सी का, ठीक है। इसका नाम क्या हो गया ई, इसका नाम क्या हो गया एफ, ठीक है, इसका नाम क्या हो गया एफ। तो ई और एफ को मिलाओगे तो एक लाइन सेगमेंट आना चाहिए। तो ये जो लाइन सेगमेंट है ई एफ, ये क्या होगा, ये जो ट्रायंगल की थर्ड साइड है, ठीक है ना, ट्रायंगल की जो थर्ड साइड, थर्ड साइड मतलब जिस साइड को हमने टच नहीं किया, इसको इसको हमने टच किया, इसको टच नहीं किया, यानी बी सी। तो ये जो लाइन सेगमेंट है ये पैरेलल होगा थर्ड साइड यानी बी सी के, पहली बात तो ये होगी। और दूसरी बात, ये थर्ड साइड के हाफ के बराबर भी होगा। थर्ड साइड क्या है, बी सी, तो बी सी का हाफ क्या हो जाएगा, बी सी बाई टू, ठीक है। तो यही लाइन सेगमेंट ई एफ जो है ये बी सी के आधे के बराबर भी होगा। फिर से समझाता हूँ क्या है ये थ्योरम, एक बार रीड करता हूँ दोबारा से। वो लाइन सेगमेंट, ठीक है, वो लाइन सेगमेंट जो ज्वाइन करेगा मिड पॉइंट्स को किन्हीं भी दो साइड ऑफ ए ट्रायंगल को, तो यहाँ पर वो पैरेलल हो जाएगा थर्ड साइड के और इसके हाफ के भी बराबर होगा। एक बार और देखो, जैसे कि ये मिड पॉइंट थे, यानी कि ये टुकड़ा इसके बराबर है, ये टुकड़ा इसके बराबर है, तो ये लाइन सेगमेंट इसके पैरेलल भी होगा और यही लाइन सेगमेंट इसके आधे के बराबर भी होगा। ये कहती है ये थ्योरम, ठीक है भाई। इसके बाद देखो जो ये पॉइंट नंबर नाइन है, ये जो ये मिड पॉइंट थ्योरम थी इसी का भाई है। कैसे, यहाँ पे क्या बोला गया है, a line through the mid point of a side of a triangle parallel to another side bisect the third side. कहने का क्या मतलब है, डायग्राम से समझाता हूँ। मतलब ये कि अगर हमारे पास एक ट्रायंगल है, मान लो ट्रायंगल का नाम है फिर से ए बी सी। अब यहाँ से बोला गया कि अगर हम एक लाइन खींचें, कहाँ से, मिड पॉइंट से, किसी एक साइड का मिड पॉइंट ले लो, मतलब ये टुकड़ा इसके बराबर हो गया, और यहाँ से जाती हुई एक लाइन खींचो। कंडीशन क्या है कि जो ये लाइन एल है, मान लो लाइन एल है, ठीक है, ये क्या होनी चाहिए, पैरेलल होनी चाहिए अनदर साइड के, ठीक है। जैसे कि ये एल जो है ये बी सी के पैरेलल है, तो एल क्या होना चाहिए, बी सी के पैरेलल, ठीक है। तो अगर, अगर एल बी सी के पैरेलल है और जो ये पॉइंट है मान लो ई, ये मिड पॉइंट है ए बी का, देन हम बोल सकते हैं कि ये जो थर्ड साइड है, ठीक है, देखो इस, इस साइड का मिड पॉइंट था, ये अनदर साइड है जिसके पैरेलल है, तीसरी साइड अब यहाँ पे कौन बच रही है, ये वाली, तो ये इसको बाइसेक्ट करेगा। पक्की बात है कि इसको यहाँ पे ये बाइसेक्ट करेगा, मतलब अगर ये पॉइंट एफ है तो पक्की बात है कि जो ए एफ होगा वो बराबर होगा एफ सी के। ये सब जो थ्योरम है इनका प्रूफ मैं करवा चुका हूँ, तो उनका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से कर लेना। फिलहाल अभी आप यहाँ से समझ लो कि इनकी स्टेटमेंट क्या है ताकि हम क्वेश्चन कर पाएँ। मतलब कि एक साइड के मिड पॉइंट से अगर एक लाइन खींची जाएगी जो किसी दूसरी के पैरेलल होगी तो तीसरी को बाइसेक्ट कर देगी, ये मतलब है इसका, ठीक है। चलो अब ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए सारे, तो क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन देखो ये है आपके सामने, क्या बोला गया इस क्वेश्चन में, जरा ध्यान से देखो, सबसे आसान क्वेश्चन है ये इस चैप्टर का। इसमें क्या बोला गया है, the angles of a quadrilateral are in the ratio three ratio five ratio seven ratio nine, find the angles of the quadrilateral. ठीक है, सारे के सारे एंगल्स बताओ या फाइंड आउट करो। तो इसको कैसे करेंगे भाई, देखो अभी हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि चारों एंगल्स का सम 360 होता है क्वाड्रिलेटरल में। तो यहाँ से अगर हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है, इसके एंगल्स हैं ए बी सी D, तो यहाँ पर इनका रेशो दिया गया है, तो हम बोलेंगे let A is equal to, सबसे पहले ए कितना यहाँ पर थ्री है तो थ्री एक्स मान लो, तो बी कितना हो जाएगा, यहाँ पर रेशो के बाद फाइव है तो फाइव एक्स मान लो, सी कितना हो जाएगा नाइन है तो नाइन एक्स मान लो, और डी कितना हो जाएगा थर्टीन एक्स मान लो। अब हमें पता है कि चारों एंगल का सम कितना होता है थ्री सिक्सटी डिग्री, तो मतलब यहाँ से angle A plus angle B plus angle C plus angle D कितना हो जाएगा तीन सौ साठ डिग्री। ए की वैल्यू कितनी है थ्री एक्स, बी की वैल्यू कितनी है फाइव एक्स, सी की वैल्यू कितनी है नाइन एक्स और डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू है थर्टीन एक्स, बराबर कितना है three hundred and sixty degree. Reason में यहाँ पे आप लिख लेना angle sum property of a quadrilateral, ठीक है। तो यहाँ से कितना पाँच और तीन आठ, आठ और नौ सत्रह और तेरह तीस एक्स, ठीक है, सबको जोड़ा तो थर्टी एक्स आया। थर्टी एक्स की वैल्यू कितनी है थ्री सिक्सटी डिग्री, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री सिक्सटी अपनी जगह रहेगा, थर्टी कहाँ जाएगा डिवाइड में, कट गया, इसको काट के आया बारह, तो x की वैल्यू आई बारह डिग्री, x की वैल्यू कितनी आई बारह डिग्री। हमसे क्या पूछा गया था ए बी सी डी कितने कितने के हैं, तो एंगल ए कितना था थ्री एक्स, यानी कि थ्री इंटू में ट्वेल्व कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स डिग्री। इसी तरह से आप एंगल बी निकाल सकते हो, सी निकाल सकते हो, एंगल डी निकाल सकते हो, निकाल लेना, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू रखनी है एक्स की, ठीक है, तो ये निकल जाएगा आराम से, जैसे ये थर्टी सिक्स आया वैसे वो अलग अलग एंगल्स आ जाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी था। अब बात करते हैं थोड़ा आगे, ठीक। इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से समझो। पहले क्या बोला गया है क्वेश्चन में, देखो क्वेश्चन में बोला गया है if the diagonals of a parallelogram are equal, मतलब कि हमें एक पैरेललोग्राम गिवन है जिसके डायगोनल इक्वल हैं, then so that it is a rectangle. मतलब क्या कि अगर डायगोनल बराबर हो किसी पैरेललोग्राम में तो रेक्टेंगल बन जाता है, ये प्रूफ करना है हमें, ठीक है। कैसे करेंगे अब इसकी बात करते हैं। देखो सबसे पहली बात यहाँ पर हमें गिवन क्या है, एक पैरेललोग्राम, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले एक पैरेललोग्राम बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक पैरेललोग्राम बनाया। नाम गिवन नहीं है तो अपनी मर्जी से कुछ भी नाम दे दो। तो मैंने यहाँ पे नाम दिया ए बी सी डी, ठीक है। हमें क्या लिखना होता है पहले, हमें पहले लिखना होता है गिवन, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले गिवन लिखना होता है कि हमें क्या गिवन है। हमें क्या गिवन है कि जो ए बी सी डी है वो एक पैरेललोग्राम है। तो हमें गिवन है A B C D is a parallelogram, ठीक है। हमें क्या गिवन है, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, हमने लिख दिया। अब यहाँ पर एक और बात पता है कि जो डायगोनल्स हैं पैरेललोग्राम के वो इक्वल हैं, मतलब हमें ये भी गिवन है कि जो इसके डायगोनल हैं यानी कि ए सी और बी डी ये बराबर हैं, ठीक है। तो हमें एक और बात गिवन है कि जो इसके डायगोनल हैं एंड, एंड जो डायगोनल है कौन कौन, ए सी और कौन है बी डी, ये एक दूसरे के बराबर है। तो ये दो बातें हमें बताई गई हैं कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है और जो इसके डायगोनल हैं वो आपस में बराबर हैं भाई, ठीक है। अब हमें प्रूव क्या करना है उसकी बात करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा टू प्रूव, टू प्रूव, क्या प्रूव करना है हमें, हमें प्रूव करना है कि जो ये ए बी सी डी है ये एक रेक्टेंगल है, ठीक है। क्या है, रेक्टेंगल। सो करो या प्रूव करो एक ही बात है। तो हमें प्रूव करना है A B C D is a rectangle, ठीक है, एक रेक्टेंगल है। चलो भाई अब प्रूफ देखते हैं कि हम कैसे इसको प्रूव कर पाएंगे, हमें पता कैसे लगेगा कि हम क्या करें कि ये चीज़ प्रूफ हो जाए, ठीक है। तो देखो जो पैरेललोग्राम होता है इसकी एक और प्रॉपर्टी है जो मैं बताना भूल गया। वो प्रॉपर्टी ये है कि अगर हमारे पास एक पैरेललोग्राम है तो जितनी प्रॉपर्टी मैंने आपको बताई उनके अलावा एक और जो बताना भूल गया और इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आप इसके कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव एंगल लोगे, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार आने वाले, जैसे इधर चलोगे तो इस एंगल के बाद ये वाला एंगल मिलेगा, तो ये दोनों कॉन्जिक्यूटिव हैं तो इनको जोड़ के 180 आएगा, ठीक है। कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव एंगल हम जोड़ते हैं अगर पैरेललोग्राम के तो 180 डिग्री होता है। इसी तरह से अगर आप इधर चलोगे तो ए में डी जोड़ोगे तब भी 180 आएगा, ठीक है। अगर आपने ये लिया और इधर आ गए यानी कि इन दोनों को जोड़ोगे तब भी 180 आएगा, अगर आप इन दोनों को जोड़ोगे तब भी 180 आएगा। मतलब दो कॉन्जिक्यूटिव एंगल, दो लगातार आने वाले एंगल आप अगर जोड़ो पैरेललोग्राम के तो आंसर आता है 180 डिग्री, ठीक है। ये प्रॉपर्टी आपको याद रखनी है। किसी को अगर ये जानना है कि ऐसा क्यों होता है तो आप ऐसे समझो कि ये पैरेललोग्राम में साइड जो है, ये साइड, ठीक है, अलग से दिखाता हूँ मैं इसे, ये जो साइड है ये इसके पैरेलल होगी भाई, और ये एक तरह से ट्रांसवर्सल है मान लो ना, तो ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ के एंगल जो पैरेलल साइड के बीच में हो, सम कितना होता है उनका 180, इसीलिए ये प्रॉपर्टी लगती है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी आपको याद रखनी है। अब ये प्रॉपर्टी इस क्वेश्चन में कैसे मदद करेगी, देखो ध्यान से देखो। अगर किसी तरह से मुझे ये पता लग जाए कि भाई ये वाला एंगल, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर आ गया, मान लो किसी तरह से मैं प्रूफ कर पाऊँ, ठीक है, तो मुझे पता है कि ये कॉन्जिक्यूटिव एंगल हैं पैरेललोग्राम के, तो इनको जोड़ के 180 आएगा। और अगर मैंने किसी तरह से इनको बराबर प्रूफ कर दिया तो यार जोड़ के 180 आ रहा है और बराबर बराबर है, मतलब 90 90 होंगे, ठीक है ना। तो जैसे ही 90 प्रूफ हुआ, पैरेललोग्राम का अगर एक एंगल 90 हो गया तो सब 90 हो जाएंगे, मतलब ये रेक्टेंगल बन जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, किसी तरह से मुझे ये एंगल्स बराबर करने हैं। तो अब मेरे पास तरीका क्या है, कॉन्ग्रुएंस प्रूव कर दूं, इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दूं। अब कॉन्ग्रुएंट किनको प्रूव करूंगा, वो ट्रायंगल्स जिसके अंदर एक में तो ये वाला एंगल आता हो, जैसे कि हो गया ए बी सी, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर ए बी सी को किसके प्रूफ करना है, बी ए डी। अगर मैं बी ए डी लूंगा तो ये वाला एंगल आएगा। ठीक है, तो बस यही करना है मुझे। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा, मैंने यहाँ पे लिखा in triangle, in triangle, in triangle A B C, in triangle A B C and, अब देखो जब मैं ए बी सी ले रहा हूँ तो ये वाला एंगल आ रहा है और मुझे ये वाला एंगल इसके बराबर करना है, तो मतलब इसके कोरस्पॉन्डिंग आएगा तभी बराबर होगा। तो कौन सा ट्रायंगल लूंगा, B A D and in triangle B A D. ठीक है, इस वाले में लेंगे हम बी ए डी, मैं पहले ये हटा लेता हूँ अब। ठीक है, ट्रायंगल बी ए डी। ठीक है, अब आ जाओ, इन दोनों में देखो एक जैसा क्या है, ए बी। ठीक है, ए बी इसमें भी है, ए बी इसमें भी है, बी ए बोल रहे हैं वहाँ पे, बात तो एक ही है, चाहे आप ए बी बोलो बी ए बोलो। तो पहली बात तो मुझे पता है कि जो ए बी है वो बी ए के बराबर है, क्योंकि ये साइड दोनों में है, मतलब कॉमन है। ठीक है, पहली बात ये हो गई, ठीक है, कि जो ए बी था वो दोनों में आ रहा था। दूसरी बात, ए बी सी की जो साइड बी सी है, ठीक है, जो साइड बी सी है वो बी ए डी की साइड ए डी के बराबर है। क्यों बराबर है भाई, पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स बराबर होती हैं, अभी प्रॉपर्टी पढ़ाई थी, सामने सामने की साइड बराबर होंगी। तो यहाँ पे आप लिख लो ना, लिख लेना opposite sides of parallelogram are equal. ठीक है, ये बराबर होती हैं। अब देखो दो चीजें तो हमें मिल गई, तीसरी चीज क्या था, डायगोनल्स बराबर थे। ठीक है ना, डायगोनल्स हमें यानी ए सी और ए डी बराबर गिवन है, तो भाई ए सी बराबर ए डी तो गिवन ही है ना, ए सी बराबर, ए सी बराबर बी डी, not A D. ठीक है, ए सी बराबर बी डी, ठीक है, ये तो गिवन ही है। तो अब क्या रूल लगेगा, तीनों हमने साइड का यूज किया है, मतलब क्या, by side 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 triangle जो पहला था A B C, A B C congruent हो जाएगा ट्रायंगल बी ए डी के। ठीक है, जैसे ही इतना हुआ, ए बी सी का जो एंगल है ये वाला, यानी कि एंगल ए बी सी, ठीक है, एंगल ए बी सी वो बराबर हो जाएगा एंगल बी ए डी के बाई सी पी सी टी। जिसको नहीं पता बाई सी पी सी टी का क्या मतलब होता है, अगर डिटेल में देखना है तो चैप्टर नंबर 7 देखो, मतलब कि जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट होते हैं कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल के वो बराबर होते हैं। अब जैसे ही इतना हुआ, हम क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि भाई ये वाला एंगल और ये वाला एंगल पैरेललोग्राम के कॉन्जिक्यूटिव एंगल हैं, तो इनको जोड़ के 180 डिग्री आएगा। तो यहाँ पे इसका नाम क्या लिखा, ए बी सी, ठीक है, ए बी सी प्लस में इसके जगह B A D, B A D बराबर कितना हो गया 180 डिग्री। यहाँ पे आप क्या लिखना, यहाँ पे आप लिखना consecutive angles of a parallelogram, ठीक है, उनका सम होता है 180 डिग्री। तो आप देखो ए बी सी की जगह ए बी सी रहने दिया, ए बी सी की जगह क्या रहने दिया, A B C, B A D की जगह भी ए बी सी लिख दिया, बराबर कितना 180। बी ए डी की जगह ए बी सी क्यों लिखा, क्योंकि ए बी सी और बी ए डी बराबर हैं, तो किसी की जगह कोई सा भी लिख दो दोनों में से, ठीक है। एक बार ए बी सी, एक बार ए बी सी, कितने बार ए बी सी हो गए, दो बार ए बी सी, मतलब 2 टाइम्स एंगल ए बी सी कितना है 180। तो एंगल ए बी सी कितना हो जाएगा, 2 जाएगा डिवाइड में बचेगा 90 डिग्री, मतलब ए बी सी कितना आ गया 90। ए बी सी मतलब ये एंगल 90 प्रूफ कर दिया हमने, ठीक है। अब अगर ये एंगल 90 है तो सारे 90 हो जाएंगे। कैसे, देखो इन दोनों को जोड़ के 180 आ रहा था, ये 90 ये भी 90, तभी तो 180 आएगा। ये 90 सामने सामने वाले बराबर होते हैं 90, ये इसके बराबर 90, मतलब पैरेललोग्राम में कोई एक एंगल 90 प्रूफ हो जाता है तो सारे एंगल 90 ही होते हैं, हमें अलग से प्रूफ करने की जरूरत नहीं होती है। तो जैसे ही एक एंगल 90 प्रूफ हुआ पैरेललोग्राम में, वो रेक्टेंगल बन जाता है, आपको याद रखना है। तो हम बोले यहाँ पे आप लिखोगे if, if a angle, if an angle, if an angle of, ठीक है यहाँ पे लिखना, if an angle of parallelogram is of 90 degree then, then it becomes, then it becomes a parallelogram, ठीक है। तो ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम प्रूफ हो गया, ठीक। अब आगे चलते हैं भाई, अगला क्वेश्चन देखो क्या है। तो अब देखो जो एक क्वेश्चन है पहले इसको समझते हैं, क्वेश्चन में क्या बोला गया है, फिर बात करेंगे सॉल्यूशन की। जो ये क्वेश्चन नंबर 3 है, ठीक है, इसमें क्या बोला गया, देखो एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे नहीं मिलेंगे, मैं यहाँ पे कुछ मेन मेन क्वेश्चन उठा रहा हूँ ताकि आपका रिवीजन हो जाए। सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में नहीं मिलेंगे, सारे क्वेश्चन देखने हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो पहले वीडियो बना रखी है वहाँ से देख सकते हैं आप, ठीक है। फिलहाल ये रिवीजन वीडियो तो कुछ कुछ क्वेश्चन मिलेंगे आपको। तो यहाँ पे क्या बोला गया, so that if diagonals of a quadrilateral bisect each other at right angles then it is a rhombus. मतलब कि अगर हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है और इसके डायगोनल एक दूसरे को राइट एंगल पे बाइसेक्ट करते हों तो पक्की बात है ये एक रोम्बस बन जाएगा, ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे इसकी बात करते हैं अब। चलो इसको ऊपर रख देते हैं। यहाँ पर देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वाड्रिलेटरल की बात की गई है तो कोई एक क्वाड्रिलेटरल बना लो, ठीक है ना, किसी भी टाइप का आप क्या करो एक क्वाड्रिलेटरल बनाओ पहले। अब ये अगर मैंने क्वाड्रिलेटरल बनाया तो इसका नाम नहीं गिवन है तो अपनी मर्जी से नाम दे सकता हूँ, तो मैंने इसका नाम लिखा ए बी सी डी, ठीक है। क्या चीज़ गिवन है कि इसके डायगोनल जो है, इसके डायगोनल जो है वो बाइसेक्ट कर रहे हैं राइट एंगल पे। तो एक डायगोनल क्या हो गया इसका ए सी, दूसरा डायगोनल क्या हो गया बी डी, ये बाइसेक्ट कर रहे हैं, मतलब ये टुकड़ा इसके बराबर गिवन है और ये टुकड़ा इसके बराबर गिवन है। अगर मैं जो ये बीच वाला एंगल है मतलब पॉइंट है, इसको नाम दूं पॉइंट ओ, इसको क्या नाम दूं पॉइंट ओ, तो मतलब ए ओ बराबर सी ओ गिवन है, डी ओ बराबर बी ओ गिवन है, ठीक है। और ये राइट एंगल पे बाइसेक्ट करते हैं, मतलब ये 90 का एंगल होगा, ये भी 90 का एंगल होगा, ठीक है, ये भी 90 का एंगल होगा, ये भी 90 का एंगल होगा, ठीक है। तो अगर मैं इन एंगल्स को नाम दे दूं ठीक है, ये हो गया एंगल वन, ये हो गया एंगल टू, ये हो गया एंगल थ्री, ये हो गया एंगल फोर। नाम इसलिए दे दिया ताकि बार बार पूरा नाम ना लिखना पड़े, टाइम बच जाएगा, ठीक है, समझने में भी आसानी होगी। तो मतलब कि ये सारे एंगल भी 90 के हैं। हम सबसे पहले क्या लिखते हैं, हमें गिवन क्या, पहले गिवन लिख लेते हैं, ठीक है। हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी, मतलब ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है, जहाँ पर, ठीक है, जहाँ पर जो इसके डायगोनल है बाइसेक्ट कर रहे हैं, मतलब ए ओ, ठीक है, ए ओ बराबर है सी ओ के, ए ओ बराबर सी ओ है और बी ओ बराबर डी ओ है, ये बाइसेक्ट हो गया मतलब। और जब ये बाइसेक्ट करते हैं तो कहाँ पे करते हैं, राइट एंगल पे, मतलब एक दो तीन चार सारे के सारे नब्बे के बराबर हैं, यानी कि एंगल एक, एंगल दो, एंगल तीन और एंगल चार, ये सारे के सारे क्या हैं, नब्बे डिग्री के हैं, ठीक है ना, क्योंकि राइट एंगल पे बाइसेक्ट करता है, ठीक है। टू प्रूफ या टू शो क्या करना है हमें, ठीक है, हमें शो करना है या टू प्रूव करना है, कुछ भी लिखो, टू शो, टू शो, हमें शो करना है कि जो ए बी सी डी है, क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी है, वो क्या है, इज अ रोम्बस, ठीक है। हमें ये शो करना है कि क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी एक रोम्बस है, ठीक है। अब बात करते हैं कैसे प्रूव करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, मेन चीज़ अब चालू हो रही है इस क्वेश्चन की। देखो यहाँ पर कैसे प्रूव कर सकते हैं, मुझे कुछ ऐसा करना है कि जो ए बी है, ये वाली साइड, ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड, ये चारों साइड आपस में बराबर आ जाएं। अगर ये चारों साइड आपस में बराबर आ जाएंगी मतलब ये एक रोम्बस हो जाएगा। भाई रोम्बस का क्या मतलब है, ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसकी चारों साइड आपस में बराबर हो। तो अब मुझे सोचना होगा कि मैं इन चारों को बराबर किस तरह से प्रूफ करूं, ठीक है। यहाँ पे साइड और एंगल्स के बारे में कुछ दिया गया है, देखने से ही पता लग जाता है कुछ ना कुछ कॉन्ग्रुएंट जैसा दिख सकता है हमें। अब कॉन्ग्रुएंट हम यहाँ पे ट्रायंगल का पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं कुछ ऐसा लूँगा कि जिसमें पहले ट्रायंगल में जहाँ पर ए बी आए, दूसरे ट्रायंगल में उसके कॉरेस्पॉन्डिंग में क्या आ जाए, ये वाली साइड आ जाए, ताकि ये दोनों बराबर हो जाए। पहले इतना करते हैं। तो आप देखो इन ट्रायंगल, ठीक है, आप कहाँ पे देखो, आप देखो in triangle, in triangle, in triangle A O B, ठीक है, in triangle A O B and दूसरा ट्रायंगल आप इसी के हिसाब से लो, इसके शुरू में ए लास्ट में बी है, ए बी बन रहा है, तो उसके शुरू और लास्ट में सी डी बनना चाहिए ताकि ए बी और सी डी कॉरस्पॉन्डिंग में आए, ठीक है। तो यहाँ से आप बीच में गए, इधर आ गए, यहाँ पे एक कट लगा था तो एक कट यहाँ लगा, यानी कि यहाँ से आप एक कट वाले से होते हुए बीच में जाओ। जैसे देखो यहाँ पे कहाँ गए, ए ओ, ए से ओ एक कट आ रहा है, ऐसे सी ओ, सी से ओ पे गए, एक कट आया, फिर दो कट पे आ गए, यानी बी, ठीक है। इन दोनों को हमें कॉन्ग्रुएंट कर देना है, बस हमारा काम बन जाएगा। तो यहाँ पर क्या क्या मिल रहा है देखो, ए ओ बराबर सी ओ गिवन है, ठीक है, ए ओ बराबर सी ओ गिवन है भाई, यहाँ से देखो क्योंकि बाइसेक्ट करते हैं। इसके अलावा एंगल वन बराबर एंगल टू, एंगल वन बराबर एंगल टू ईच 90 डिग्री है, ईच 90 डिग्री है भाई, ठीक है। इसके अलावा जो ओ बी है वो दोनों में है, ओ बी बराबर ओ बी कॉमन है ना भाई, देखो इस ट्रायंगल में भी आ रहा है, इस ट्रायंगल में भी आ रहा है, तो ये क्या चीज़ है, कॉमन है, ठीक है भाई। तो यहाँ से इतना हो गया। अब देखो कौन सा तरीका लगेगा, देखो ये साइड है, बीच में एंगल फिर साइड, यानी कि साइड एंगल साइड, तो हम बोलेंगे by side angle side triangle A O B, triangle A O B congruent हो जाएगा ट्रायंगल सी ओ बी के, सी ओ बी के। जैसे ही इतना हुआ, ठीक है, तो इसका मतलब जो ए बी है, हमें तो भाई ए बी से मतलब है, ठीक है। ए बी, ए बी कैसे बन रहा है, शुरू का और लास्ट का अक्षर, तो यहाँ शुरू और लास्ट का क्या है, सी बी, ठीक है। अब सी बी बोलो बी सी बोलो, साइड में तो एक ही बात है, ठीक है। तो ए बी बराबर B C by C P C T, by C P C T, ठीक है। तो मतलब कि हमने यहाँ तक तो कर दिया कि ए बी इसके बराबर आ गया, ठीक है ना, बी सी के। अब किसी तरह से ये चीज़ इसके बराबर हो जाए और ये चीज़ इसके बराबर हो जाए तो चारों आपस में बराबर हो जाएंगे, तो बस हो गया काम हमारा। अब देखो जब हमें क्वेश्चन में एक पार्ट के जैसा दूसरा पार्ट मिले तो हम सेम एज लिखते हैं, पूरा स्टेप नहीं करते। मतलब क्या है, जैसे हमने ए ओ बी और सी ओ बी को कॉन्ग्रुएंट किया, उसी तरह से यहाँ पर हम बी ओ सी और डी ओ सी को भी तो कॉन्ग्रुएंट कर सकते हैं। तो वो तो वैसे ही करना पड़ेगा भाई, बी ओ बराबर ये, ये चीज़ कॉमन, ये एंगल बराबर इसके, मतलब बिल्कुल सेम प्रोसीजर है। तो जब बिल्कुल सेम प्रोसीजर हो तो आप सेम एज लिखो, सीधा रिजल्ट लिख दो। सेम एज क्या हो जाएगा, बी ओ सी, ठीक है, अब करके नहीं दिखाना, same as triangle B O C congruent हो गया ट्रायंगल, डबल कट से सिंगल पे गए, डबल से सिंगल, यानी डी ओ सी। जैसे ही इतना हुआ इसका बी सी, ठीक है, इसका बी सी बराबर हो जाएगा इसके डी सी के, ठीक है, एंड एंड सेम एज इसी तरह से यहाँ पर इसका C O D triangle C O D congruent हो जाएगा ट्रायंगल सी ओ डी, मतलब एक कट से होते हुए बीच में से दो कट पे जा रहे हो, तो एक कट से होते हुए बीच में दो कट पे, यानी कि A O D, triangle A O D. तो यहाँ से सी डी, यहाँ से सी डी बराबर हो जाएगा ए डी के, ठीक है ना, बाई सी पी सी टी लिख लेना, बाई सी पी सी टी, यहाँ पे भी बाई सी पी सी टी लिख लेना। अब जरा ध्यान से देखो, ठीक है, ये हो गई हमारी इक्वेशन एक, ये हो गई हमारी इक्वेशन दो, और ये हो गई हमारी इक्वेशन तीन। एक में क्या है, ए बी बी सी के बराबर, मतलब ए बी बी सी के बराबर। दो में क्या है, बी सी सी डी के बराबर, बी सी सी डी के बराबर। तीन में क्या है, सी डी ए डी के बराबर, सी डी ए डी के बराबर। तो चारों ही आपस में बराबर हो गए ना भाई, ठीक है ना। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे, यहाँ से जगह नहीं है तो कहाँ लिखूँ, यहाँ लिख देता हूँ मैं, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ, दिख रहा होगा आपको। मैंने यहाँ पे लिखा बाई वन टू एंड थ्री, एक दो और तीन से ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है A B C D is rhombus, A B C D is, भाई चारों साइडें बराबर हो गई तो रोम्बस हो गया ना, क्या दिक्कत है। तो चलो भाई ये क्वेश्चन भी हो गया। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन थोड़ा आपको ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा। इसमें क्या बोला गया है, so that the diagonals of a square are equal and bisect each other at right angles. मतलब कि यहाँ पर जो क्वाड्रिलेटरल गिवन है वो हमें बताया गया स्क्वायर है, और जो स्क्वायर है इसके डायगोनल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, ये हमें शो करना है। बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, ये शो करना है, और राइट एंगल्स यानी 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, ये हमें शो करना है, ठीक है। तीन चीज़ें शो करनी है कि डायगोनल जो है वो बराबर हैं, डायगोनल जो है वो बाइसेक्ट करते हैं, और डायगोनल जो है वो राइट एंगल पे बाइसेक्ट करते हैं, किसके, स्क्वायर के, ठीक है। ये चीज़ हमें प्रूव करनी है, प्रूव कर देते हैं, क्या दिक्कत है। यहाँ पे आओ, देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक स्क्वायर बनाएंगे। भाई स्क्वायर आप जानते हैं, ठीक है, चारों साइडें बराबर, चारों एंगल 90 के, तो मतलब ये स्क्वायर है अगर, तो पक्की बात है ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये साइड बराबर होगी, पहली बात। दूसरी बात, ये एंगल 90 होगा, ये एंगल 90 होगा, ये एंगल 90 होगा और ये भी एंगल 90 होगा। स्क्वायर का यही मतलब होता है भाई, चारों साइड बराबर, चारों एंगल्स बराबर, ठीक है। अब डायगोनल बराबर होते हैं ये प्रूफ करना है। तो डायगोनल कौन कौन है यहाँ पर, एक डायगोनल है ये और दूसरा डायगोनल है ये, ठीक है। ये डायगोनल बराबर प्रूफ करना है। पहले क्या करना है, डायगोनल बराबर प्रूफ करना है। अब मान लेते हैं जो बीच वाला पॉइंट है ये पॉइंट ओ है, ठीक है। तो मतलब डायगोनल बराबर प्रूफ करने के बाद क्या प्रूफ करना होगा कि ए ओ बराबर सी ओ है, डी ओ बराबर बी ओ है, क्योंकि बाइसेक्ट भी करते हैं, यानी कि ये टुकड़ा इसके बराबर प्रूफ करना है, ये टुकड़ा इसके बराबर प्रूफ करना है। उसके बाद क्या प्रूफ करना होगा कि जो एंगल वन है, एंगल, चलो यहाँ से लिखता हूँ वन नीचे से, ठीक है, ये एंगल मान लो वन है, ये एंगल टू है, ये एंगल थ्री है, ये एंगल फोर है। तो हमें ये प्रूफ करना होगा वन टू थ्री फोर, हर एक एंगल नाइन्टी का है, यानी कि राइट एंगल बाइसेक्ट हो गए। तो मतलब हमें प्रूफ क्या क्या करना है, पहले देखो वो लिख लेता हूँ एक बार, ठीक है। और गिवन क्या है, हमें गिवन है, हमें गिवन है कि भाई ए बी सी डी जो है वो एक रेक्ट स्क्वायर है, is a square.
उसके बाद टू प्रूव, हमें प्रूव क्या करना है, क्या क्या प्रूव करना है, डायगोनल इक्वल है। पहले ये प्रूव करना है डायगोनल इक्वल है, मतलब ए सी और बी डी बराबर है। पहले तो ये प्रूव करना है कि जो ए सी है वो बराबर है बी डी के। दूसरी बात क्या प्रूव करनी है कि ये बाइसेक्ट करते हैं राइट पे, ठीक है, 90 डिग्री पे। तो बाइसेक्ट का मतलब ए ओ, ए से लेके ये वाला पॉइंट ओ है, आप याद रखना, ठीक है। ये जो पॉइंट है ये क्या है, ये पॉइंट है ओ। तो हमें प्रूव करना उसके बाद ए ओ बराबर है सी ओ के, ए ओ किसके बराबर प्रूव करना है, सी ओ के। और क्या प्रूव करना है कि जो बी ओ है वो डी ओ के बराबर है, यानी कि जो बी ओ है वो बराबर है डी ओ के, ठीक है। बाइसेक्ट हो गया। अब राइट एंगल पे भी करते हैं, मतलब एक दो तीन और चार, एक दो तीन और चार, तीन और चार, ये सारे के सारे किसके बराबर प्रूव करने हैं, 90 डिग्री के। ये सारी चीज़ें प्रूव करनी है। आ जाओ प्रूफ पे, ठीक है, कैसे करेंगे। तो सबसे पहली बात, सबसे पहले बात क्या करते हैं, डायगोनल बराबर, ठीक है, डायगोनल कैसे बराबर होंगे वो चीज़ पहले प्रूव करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, ज़्यादा घिचपिच हो गया, समझने में दिक्कत होगी, इसलिए इस फिगर में सिर्फ मैं उतनी ही चीज़ बनाता हूँ जो हमें ज़रूरी होगी, फिर हम आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, सबको मिटा दिया, फिर मैं सिर्फ उतनी उतनी चीज़ें बनाता चलूँगा जितनी की हमें ज़रूरत है। तो मैंने देखो यहाँ पे लिखा ए बी सी डी, सिर्फ समझाने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, ठीक। तो मुझे पता है कि भाई सारे एंगल ये 90 के हैं, सारे एंगल क्या है 90 के। अब जरा इस डायगोनल को देखो, ये और ये, अभी बीच वाला पॉइंट को भूल जाओ। अभी मैं सबसे पहले पहला काम करूंगा कि डायगोनल बराबर है, ठीक है। इसके लिए मुझे अभी वन टू थ्री फोर वगैरह दिखाने की जरूरत नहीं है, समझा रहा हूँ इसमें, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे अगर मैं बी ए बी सी, ये वाला ट्रायंगल है जो ए बी सी, इसको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दूं बी ए डी के, तो काम बन जाएगा। तो मैंने सबसे पहले वाले स्टेप में क्या किया, सिर्फ लिखा in triangle A B C, in triangle A B C and, and triangle B A D, इन दोनों को अगर मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दूंगा तो यहाँ पर देखो शुरू और लास्ट में क्या आ रहा है, ए सी। इसके कॉरस्पॉन्डिंग वाला किसे बोलेंगे, जो इसके शुरू और लास्ट में आए, कौन है, बी डी। तो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट हो गए बराबर, तो यही दोनों तो डायगोनल हैं। तो मतलब मुझे इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट करना है किसी तरह से। कैसे कर सकता हूँ, देखो यहाँ पर जो ए बी है, ठीक है, जो ए बी है वो दोनों ट्रायंगल में है, इसके लिए ए बी सी, इसके लिए बी ए सी, तो बी ए डी, तो ए बी बी ए की बात है, ठीक। तो मैं यहाँ लिखूंगा ए बी बराबर बी ए, क्या चीज़ है ये, कॉमन है, ठीक है, दोनों में ही कॉमन है, इतना हो गया। इस तरह से इसका एंगल जो ए बी सी है, ए बी सी, इसका एंगल बी, इसका एंगल बी बराबर इसके एंगल ए के है 90 डिग्री, ठीक है ना। तो हम क्या बोलेंगे, each angle, each angle of square equal to 90 degree. भाई स्क्वायर का हर एक एंगल कितने के बराबर होता है? 90 के बराबर होता है। तो बी भी 90 होगा, ए भी 90 होगा, ठीक, इतना हो गया। इसके अलावा, इसके अलावा जो ए बी सी है इसकी साइड बी सी, इसकी साइड बी सी, जो बी ए डी है इसकी साइड ए डी के बराबर हो गए। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि स्क्वायर की सारी साइडें बराबर होती हैं, स्क्वायर की सारी साइडें बराबर होती हैं, तो आप कोई दो आपस में बराबर कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बी सी और ए डी को बराबर लिख दिया। यहाँ पे क्या लिख दिया? साइड्स ऑफ स्क्वायर, ठीक है, ये बराबर होंगी। तो कौन सा रूल लगा? किसी एक ट्रायंगल को देखो, इस साइड का यूज किया, बीच वाले एंगल का यूज किया, इस साइड का यूज किया, मतलब साइड एंगल साइड, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ बाई साइड एंगल साइड, ठीक है। साइड एंगल साइड से क्या हो गया? ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है, कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल बी ए डी के। और जैसे ही इतना हुआ, हमको क्या चाहिए? सिर्फ हमको चाहिए ए सी कहाँ पे है और बी डी कहाँ पे है, वो देखना है बस, ठीक है। तो यहाँ पर ए सी कहाँ पे है? शुरू और लास्ट, यानी कि ए सी। अगर ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो तो इनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट बराबर होंगे। कॉरस्पॉन्डिंग कैसे देखते हैं? इसका शुरू और आखिरी का आया है तो इसका शुरू का आखिरी का लिख दो, यानी कि बी डी, ठीक है। जैसे हमने इतना प्रूफ किया, मतलब हमने क्या प्रूफ कर दिया, ये दोनों डायगोनल्स थे, इसका मतलब हमने प्रूफ कर दिया है डायगोनल्स, ठीक है, डायगोनल्स आर इक्वल है, प्रूफ हो गया भाई ये, ठीक है। तो पहली चीज तो हो गई, ठीक है। तो मतलब ए सी बराबर बी डी ये हम प्रूफ कर चुके हैं, ये चीज़ प्रूफ हो गई। अब दूसरी चीज़ पे आते हैं। अब दूसरी के लिए मेरे पास जगह नहीं है तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से दूसरी चीज़ को अब हम प्रूफ करेंगे। पहली चीज़ हमने प्रूफ कर ली है, जो हमने प्रूफ कर लिया उस पर मैंने टिक लगा दिया भाई, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब दूसरी चीज़ क्या प्रूफ करनी थी? दूसरी चीज़ हमें ये प्रूफ करनी है कि ए ओ बराबर सी ओ है, ए ओ। अब देखो ओ का काम पड़ा, चलो बीच वाले पॉइंट को ओ बोल देता हूँ मैं, इस पॉइंट को मैंने क्या बोल दिया, ओ बोल दिया। तो मतलब क्या प्रूफ करना है, ए ओ बराबर सी ओ और बी ओ बराबर डी ओ, बी ओ बराबर डी ओ, ठीक है ना, ये प्रूफ करना है। कैसे प्रूफ कर सकते हैं भाई? देखो क्या यहाँ पे हम साथ साथ वाला कर पाएंगे, ए ओ बी और सी ओ बी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बीच वाला एंगल भी हमें नहीं पता, इसके बारे में नहीं पता, मतलब यहाँ से काम नहीं बनेगा। तो ए ओ बराबर सी ओ, कोई दो ट्रायंगल ऐसे ढूंढो जिसमें ए ओ के कॉरस्पॉन्डिंग में सी ओ आता हो, तो कौन सा हो जाएगा, देखो ये वाला, ठीक है, ए ओ बी पे आओ, ठीक है, ए ओ बी, तो मैंने यहाँ पे लिखा in triangle, in triangle A O B and अब ए ओ के कोरस्पॉन्डिंग में सी ओ होना चाहिए, ठीक है। तो ए ओ बी में सी ओ पहले लिखोगे, ठीक है, इसमें पहले ए ओ लिखा था, इसमें पहले सी ओ लिखोगे, ठीक है। तो सी ओ डी लिखो एंड ट्रायंगल सी ओ डी। कैसे पता लगा, क्योंकि ये बराबर बगल बगल वाले तो नहीं हो पा रहे थे ना, ठीक है। तो हमने सोचा यार चलो इन दोनों कर लेते हैं, हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ये कैसे हो जाएगा देखो, इसमें क्या है कि अगर मैं इस वाले एंगल को एंगल, ठीक है, इस वाले एंगल को एंगल, देखो वन टू थ्री फोर तो हम बीच वाले को बोलेंगे ना, तो यहाँ मैं पाँच बोल दे रहा हूँ, मैंने लिखा नहीं है वन टू थ्री फोर, लेकिन पहले बोला था, ठीक है, यहाँ पर मतलब वो भी बाद में लिखूंगा मैं, घिचपिच ना हो इसलिए मैं नहीं लिख रहा। तो यहाँ पर इसको एंगल पाँच बोल देता हूँ, ठीक है, और ये एंगल छः बोल देता हूँ भाई, चार तक तो हम नाम दे चुके हैं ना। तो पहली बात तो एंगल पाँच ए ओ बी का, ए ओ बी का ये एंगल पाँच बराबर हो जाएगा जो यहाँ पे सी ओ डी है इसके एंगल छः के, क्यों, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है, फुल फॉर्म में लिखना ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। आपको पता है दो साइडें पैरेलल हो, ऐसे कुछ काटे तो ये वाला इसके बराबर होगा, तो वही चीज़ ये वाला इसकी, क्योंकि ये काट रही है, और यहाँ पर ये स्क्वायर था, स्क्वायर की अपोजिट साइड पैरेलल भी होती हैं, ठीक है, आपको ये बात याद रखनी है। तो यहाँ से क्योंकि स्क्वायर की अपोजिट साइड ये पैरेलल है, तो ये ट्रांसवर्सल, तो ये और ये क्या हो गए अल्टरनेट एंगल, वो क्या होते हैं आपस में बराबर होते हैं। तो पाँच बराबर छः आ गया, पाँच बराबर छः आ गया, और इसका ए बी, इसका ए बी, ठीक है, इसका ए बी, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल का जो साइड ए बी है और इस वाले ट्रायंगल की साइड जो सी डी है वो आपस में बराबर होंगी। भाई साइड्स ऑफ स्क्वायर है ना, साइड्स ऑफ स्क्वायर तो सारी बराबर होती हैं, ठीक है, तो यानी कि ए बी और सी डी साइड है स्क्वायर की, बराबर हो जाएंगी। इसी तरह से इस एंगल को, इस एंगल को आ, क्या बोल देते हैं सात, और इस एंगल को क्या बोल देते हैं आठ, तो एंगल सेवन बराबर एंगल एट हो गया भाई, एंगल सेवन बराबर एंगल एट हो गया। क्यों हो गया, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है ना, ये भी वही चीज़ है, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल भाई ये काट रही है, ये और ये पैरेलल हैं, और इसने काटा तो सात बराबर आठ। कौन सा रूल लगा, किसी एक ट्रायंगल को देखो, इस ट्रायंगल की बात करूं तो ये एंगल का यूज़ कर रहा हूं मैं, इस साइड का यूज़ कर रहा हूं मैं, और ये एंगल का, मतलब किनारे किनारे एंगल, बीच की साइड का यूज़ कर रहा हूं। कौन सा रूल होता है ये, ठीक है, ये हो जाता है एंगल, बीच में साइड, फिर एंगल। तो मैं बोलूँगा by angle side angle triangle A O B जो है कॉन्ग्रुएंट होगा सी ओ डी के, अब जैसे ही इतना हुआ हमारा काम बन गया यार, हमें क्या चाहिए था, ए ओ बराबर सी ओ, हमने कॉन्ग्रुएंट ही चालाकी से वही किया है जो हमारा काम बना दे। तो ए ओ बराबर क्या, सी ओ हो गया बाई सी पी सी टी। इसके अलावा क्या चाहिए मुझे, बी ओ बराबर डी ओ, तो यहाँ पर देखो बी ओ लास्ट वाला अक्षर बीच वाला अक्षर ले रहे हो, तो यहाँ पर भी लास्ट वाला और बीच वाला इसके कॉरस्पॉन्डिंग होगा, तो यानी कि ये कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट कॉन्ग्रुएंट एंगल के बराबर होते हैं। तो क्या लिखेंगे, बाई सी पी सी टी। तो इसका मतलब डायगोनल ने एक दूसरे को बाइसेक्ट भी कर दिया भाई, जैसे ही ए ओ बराबर सी ओ और बी ओ बराबर डी ओ हुआ, इसका मतलब हमने क्या प्रूफ किया, इसका मतलब हमने प्रूफ किया diagonal, diagonals bisect, diagonal bisect each other, ये भी हो गया ईच अदर। अब हमें क्या प्रूफ करना है कि डायगोनल एक दूसरे को 90 पे बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है, ये चीज़ प्रूफ करनी है। तो अब इसको कैसे करेंगे, चलो डायगोनल बाइसेक्ट वाला तो हो गया, अब मैं इसको मिटा रहा हूँ क्योंकि जगह नहीं है, ठीक है। दूसरा पार्ट भी मैं प्रूफ करवा चुका हूँ, तो जो दूसरा पार्ट था उस पर भी टिक लगा देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ और ये चीज़ ये मैंने प्रूफ करवा दिया, ठीक है। अब बात रही थर्ड वाले की, एंगल 1 2 3 4 90 कैसे प्रूफ करेंगे, तो 1 2 3 4 नज़र तो आने चाहिए ना, मैंने जानबूझ के मिटाया था, अब लिख देता हूँ यहाँ पर 1 2 3 4, ये हमें 90 प्रूफ करना है। अब देखो अब 90 कैसे प्रूफ करेंगे, इतना तो पक्का है कि दो लीनियर पेयर एंगल ले लो जो लीनियर पेयर हो, जैसे कि एक लाइन है तो ये वाला और ये वाला लीनियर पेयर है, तो इतना तो पक्का है इनको जोड़ के 180 आएगा, ठीक है ना, 1 और 2 को जोड़ के 180 आएगा, लाइन पे है। अगर मैं, अगर मैं किसी तरह से साथ साथ वाले ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट कर पाऊँ तो बाई सी पी सी टी 1 और 2 बराबर हो जाएंगे और बराबर एंगल को जोड़ के 180 आ रहा है तो मतलब 90 90 के होंगे। इससे पहले मैं साथ साथ वाले कॉन्ग्रुएंट नहीं कर पा रहा था, क्यों? क्योंकि तब मुझे ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर नहीं मिल रही थी, अब मिल रही है। अब मैंने ए ओ और सी ओ को प्रूफ कर दिया है कि वो बराबर हैं, तब मैं ए ओ बी और सी ओ बी को अब कर सकता हूँ, ठीक है, और मेरा काम बन जाएगा। तो मैंने लिखा in triangle, in triangle A O B, in triangle A O B and triangle C O B, A O बराबर, ए ओ बराबर सी ओ प्रूव्ड अबव, अभी हमने ऊपर प्रूव किया था, प्रूव्ड अबव, ठीक है, जो मैंने मिटा दिया वहाँ पे था, आप इसलिए मैंने टिक लगा दिया था ताकि मैं यूज़ कर पाऊँ कि मैंने क्या चीज़ प्रूव कर रखी है। तो ए ओ बराबर सी ओ प्रूव कर दिया है ऊपर, ठीक है। उसके अलावा, उसके अलावा यहाँ पर ओ बी जो है वो दोनों में है, ओ बी बराबर ओ बी कॉमन है भाई, ओ बी बराबर ओ बी क्या है, कॉमन है, ठीक है। इसके बाद क्या ए ओ बी का क्या, ठीक है, इतने के बाद क्या ए ओ बी का बी ए, बराबर सी बी का बी सी, क्या हो जाएगा ये, sides of square, sides of square. भाई हमें गिवन था A B C D square है तो ये तो बराबर ही है। कौन सा रूल लग रहा है भाई, साइड साइड साइड, ठीक है। हमने क्या किया, ए ओ एक साइड है, ओ बी एक साइड है, बी ए एक साइड है, तो हम बोलेंगे भाई side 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 triangle A O B, A O B क्या है, कॉन्ग्रुएंट है किसके, A O B C O B के। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ एंगल एक बराबर दो, कैसे, बाई सी पी सी टी, ठीक है। जैसे एक बराबर दो हुआ, हम बोलेंगे इसके बाद कि भाई एक और दो को जोड़ के तो, एक और दो को जोड़ के तो 180 आ रहा है, एंगल वन प्लस एंगल टू बराबर 180। रीजन क्या लिखोगे, लीनियर पेयर, ठीक है ना भाई। देखो एक और दो को जोड़ के तो कितना आ रहा है, 180, लाइन में बने हुए हैं, लीनियर पेयर है, और एक और दो बराबर हैं, यानी कि दोनों की जगह एंगल एक ही लिख सकता हूँ मैं, दो की जगह भी एक लिख दिया क्योंकि एक और दो बराबर है, ठीक है। तो दो बार एंगल एक आ गया, दो एंगल वन का मतलब 180, तो एंगल वन का मतलब 90, दो डिवाइड में जाएगा। जैसे ये इतना हुआ तो इसके बाद आप लिख सकते हो इसका मतलब डायगोनल 90 पे डिवाइड करते हैं, ठीक है। एक नब्बे आ गया, ठीक है। जैसे ही एक नब्बे आया तो आपको पता है दो के बराबर था, ठीक है, दो भी नब्बे आ जाएगा। जैसे ही दो नब्बे आया, एक के वर्टिकली अपोजिट है तीन, तो तीन भी नब्बे आ जाएगा, ठीक है ना। लिख लेना आप कि तीन बराबर एक में पूरा लिख रहा, और चार के वर्टिकली अपोजिट है दो, दो नब्बे है तो चार भी नब्बे हो जाएगा, सारे नब्बे नब्बे हो गए, ठीक है, ये हो गया। तो अब यहाँ से अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो जो भी है, देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, कह रहा है in triangle A B C and triangle D E F. A B C कहाँ है पहले ढूंढो। ए बी सी का मतलब है ये वाला ट्रायंगल और डी ई एफ का मतलब है ये वाला ट्रायंगल। तो यहाँ पे बोला गया है in triangle A B C and D E F, A B is equal to D E, A B is equal to D E. उसके बाद क्या बोला गया है, उसके बाद बोला गया है A B is parallel to D E, यानी कि ए बी पैरेलल भी है डी ई के, ठीक है। पहली बात तो ये बताई गई है। फिर बोला गया B C is equal to E F, B C is equal to E F और बी सी पैरेलल भी है, बी सी पैरेलल भी है ई एफ के, ये हमें बताया गया है। Vertices A B C D are joined, ठीक है, vertices A B C are joined to vertices D E F respectively, ठीक है। तो यहाँ से जो ए है उसको डी से, सी जो है उसको एफ से और बी जो है उसको ई से ज्वाइन कर दिया गया, ठीक है ना। ए को किससे ज्वाइन किया गया, डी से। यहाँ पे आप देखो ए को डी से ज्वाइन किया है, दूसरे नंबर पे बी है, यहाँ दूसरे नंबर पे ई है, तो दूसरे नंबर पे दूसरे नंबर से ज्वाइन करेंगे। रिस्पेक्टिवली का यही मतलब होता है कि जो यहाँ पे पहले लिखा है वो यहाँ पे पहले वाले से, यहाँ पे दूसरे नंबर पे लिखा है वो इसके दूसरे से, और जो तीसरे पे सी लिखा है वो एफ से, तो जो सी लिखा है वो एफ से, ठीक है। ये मतलब आपको समझ में आ गया। चलो अब हमें ये चार चीज़ें शो करनी है। मतलब हमें बताया ये गया है कि ए बी जो है वो डी ई के बराबर है और पैरेलल है, बी सी जो है वो ई एफ के बराबर है और पैरेलल है, ए को डी से ज्वाइन किया गया है, सी को एफ से ज्वाइन किया गया है, बी को ई से ज्वाइन किया गया है। ये इंफॉर्मेशन हमें बताई गई है, ठीक है। इसके अलावा क्या क्या प्रूफ करना है वो ये छह पार्ट हैं, इन छह पार्ट्स को हमें प्रूफ करना है। जैसे जैसे एक एक पार्ट करेंगे हम डिस्कस कर लेंगे क्या क्या प्रूफ करना है, ठीक है। तो अब चलो इसको प्रूफ करते हैं। अब देखो क्वेश्चन आपने रीड कर लिया है तो मैं इसको छोटा कर रहा हूँ जरा, क्योंकि ये पूरी जगह घेर ले रहा है, ठीक है। तो अगर आपको छोटा करने पे ना दिखे तो वैसे भी क्वेश्चन तो मैं समझा ही चुका हूँ, फिर भी अगर नहीं दिख रहा है आपको देखना है तो आप अपनी एनसीईआरटी ओपन कर लेना भाई इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। क्या करना, आप अपनी एनसीईआरटी ओपन कर लेना इस क्वेश्चन के लिए। चलो, तो गिवन है कि जो ए बी है वो डी ई के बराबर है, ए बी बराबर क्या है डी ई के, और ए बी जो है वो पैरेलल भी है डी ई के। उसके अलावा हमें क्या गिवन है कि जो बी सी है वो बराबर है ई एफ के, और जो बी सी है वो पैरेलल है ई एफ के, ठीक है। टू प्रूव, ठीक है, टू प्रूव आप लिख लेना, बहुत सारी जगह घेर लेगा ये, ठीक है। टू प्रूव में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सब पॉइंट्स आप खुद लिख लेना, ठीक है। तो मैं टू प्रूव यहाँ पे अभी नहीं लिख रहा क्योंकि बहुत सारी जगह ये घेर लेगा, जगह बचेगी नहीं करने के लिए, ठीक है। सीधा जो हमें प्रूव करना है पहला पार्ट वो मैं कर रहा हूँ सीधा। पहले पार्ट में क्या करना है, ए बी ई डी को एक पैरेललोग्राम प्रूव करना है, ठीक है। पहले एक एक पार्ट कर रहा हूँ मैं, टू प्रूव पहले पार्ट में क्या क्या प्रूव करना है। देखो पहले पार्ट में थोड़ा बड़ा करता हूँ मैं इसे, हमें प्रूव करना है पहले पार्ट में कि जो यहाँ पर ए बी ई डी है वो एक पैरेललोग्राम है, ठीक है। तो चलो भाई ए बी ई डी कहाँ पर है ढूंढो, इसको छोटा कर दो, अभी कोई काम का नहीं, अब यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। ए बी ई डी ढूंढो इसमें, ठीक है। ए बी ई डी ये एक पैरेललोग्राम प्रूव करना है, ठीक है। और हमें गिवन क्या है, ए बी बराबर डी ई, ए बी जो है किसके बराबर है डी ई के, और ए बी पैरेलल भी है डी ई के, ठीक है। तो हमें जो प्रूव करना है वो क्या है, A B E D is parallelogram, ठीक है। प्रूफ कैसे प्रूव करेंगे, देखो हमें पता है यार ए बी जो है वो बराबर है ई डी के, और ए बी जो है वो पैरेलल है ई डी के। और ये मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि अगर एक Quadrilateral का कोई एक ही जोड़ा आपस में बराबर हो और वही जोड़ा आपस में पैरेलल हो, ठीक है, तो वो एक पैरेललोग्राम होता है। मैंने बार बार जोर दिया था इस बात पे जब मैं आपको प्रॉपर्टी पढ़ा रहा था कि अगर एक ही जोड़ा अपोजिट साइड का आपस में क्या हो बराबर, और यही अपोजिट साइड का जोड़ा आपस में पैरेलल भी हो, तो पक्की बात है ये पैरेललोग्राम ही बनेगा और कुछ नहीं बन सकता। तो हम बोलेंगे, हम बोलेंगे इसका मतलब, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है A B E D is a parallelogram. हो गया प्रूफ भाई पैरेललोग्राम, ठीक है। तो मतलब कि अगर आपको एक जोड़ा बराबर वही अपोजिट जोड़ा पैरेलल गिवन हो, फिर से बोल रहा हूँ, तो वो क्वाड्रिलेटरल जो बनेगा वो पैरेललोग्राम ही होगा, ठीक है, क्योंकि और कुछ नहीं बन सकता ना। देखो अगर ये लाइन इसके बराबर हो और पैरेलल भी हो तो इसके इस एंड को इससे जोड़ोगे और इसके इस एंड को इससे जोड़ोगे तो ये दोनों अपने आप पैरेलल बराबर हो जाएंगे, वहाँ टेंशन ही नहीं लेनी। बशर्ते ये जो जोड़ा है एक, ठीक है ना, बशर्ते ये जो जोड़ा है ये आपस में बराबर और पैरेलल हो, तो इसका यही जोड़ा बराबर और यही चीज़ पैरेलल थी, ठीक है। चलो ठीक है, जैसे ही ये हुआ, ठीक, अब हम क्या करेंगे, अब हम दूसरा पार्ट करेंगे, इसको मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। आप इतना याद रखना कि पहला पार्ट हमने कर लिया है, ठीक है, पहला पार्ट हमने कर लिया है। दूसरे पार्ट की बात करते हैं। दूसरे पार्ट में क्या पूछा गया देखो जरा एक बार। जो दूसरा पार्ट है इसमें बोला गया है कि भाई प्रूव करो कि जो बी ई एफ सी है, जो बी ई एफ सी है ये भी एक पैरेललोग्राम है। बी ई एफ सी देखो जरा एक बार, बी से ई पे जाओ, एफ पे निकलो, सी पे आ जाओ, इसको एक पैरेललोग्राम प्रूव करना है। तो बड़ा आसान है भाई। सबसे पहली बात तो बी सी ये टुकड़ा ई एफ इस टुकड़े के बराबर ही गिवन है और पैरेलल भी गिवन है, तो हो गया यार पैरेललोग्राम प्रूफ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमें ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करनी, सब कुछ क्वेश्चन में पहले से ही करके दिया गया है, ठीक है ना। तो हम बोलेंगे, हम बोलेंगे सेकंड पार्ट है ये, ठीक है ना, इन क्वाड्रिलेटरल बी सी या B E, B E F C, B F C में जो बी सी है, जो बी सी है वो बराबर है ई एफ के, ठीक है, गिवन है ये, और जो बी सी है वो पैरेलल भी है ई एफ के, ये भी गिवन है। तो मतलब ये एक ही, एक ही अपोजिट जोड़ा बराबर भी हो गया, पैरेलल भी हो गया। इसका मतलब क्या है कि B E F C is a parallelogram. ये क्या हो गया, ये एक पैरेललोग्राम हो गया। तो अब देखो जैसे ये दूसरा पार्ट हुआ, अब बात करेंगे तीसरे पार्ट की। तीसरे पार्ट में क्या बोला गया इसकी बात कर लेते हैं एक बार, फिर सॉल्यूशन देखेंगे उसका, ठीक है। देखो थर्ड पार्ट में क्या बोला गया है, जो थर्ड पार्ट है इसमें हमसे बोला गया है प्रूफ करो ए डी और सी एफ पैरेलल हैं और ए डी और सी एफ बराबर भी हैं। तो यहाँ पे आपको कहाँ नजर आ रहा है, ए डी ये रहा, सी एफ कहाँ नजर आ रहा है, ये रहा। मतलब इन दोनों को हमें बराबर और पैरेलल प्रूफ करना है, हमारा काम हो जाएगा। तो इन दोनों को हम कैसे प्रूफ करेंगे, इन दोनों को हम प्रूफ करेंगे पहले और दूसरे पार्ट की मदद से, ठीक है। कैसे, देखो पहले पार्ट में हमने ए बी ई डी, ठीक है, ए बी ई डी को पैरेललोग्राम प्रूफ किया था, दूसरे पार्ट में बी ई एफ सी। तो इन दोनों पार्ट को यूज करके हम कैसे तीसरा पार्ट प्रूव कर सकते हैं वो देखो एक बार, ठीक है, फिर आगे बात करेंगे। यहाँ पर आ जाओ, देखो पहले पार्ट की बात कर रहा हूँ मैं, पहले पार्ट में, ठीक है, तीसरे पार्ट को प्रूव करने के लिए पहले पार्ट में हमने क्या प्रूव किया था कि भाई जो ए बी ई डी है वो एक पैरेललोग्राम है। हमने सबसे पहले प्रूव किया था A B E D is a parallelogram, ये प्रूव किया था ना हमने, प्रूव्ड अबव लिख सकते हैं, ठीक है, प्रूव्ड अबव या फिर प्रूव्ड इन फर्स्ट पार्ट, ठीक है, पहले पार्ट में हमने प्रूव किया था। अब इससे हमारा फायदा क्या होगा, अगर हमने ए बी ई डी को ऑलरेडी पैरेललोग्राम प्रूव कर रखा है तो इसका मतलब ए डी, ठीक है, देखो हमें काम किससे था यहाँ पर, हमारा काम था यहाँ पर मेनली, हमारा काम यहाँ पे मेनली किससे था, हमारा काम मेनली यहाँ पर ए डी और सी एफ से था, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे भाई, ए डी का रिश्ता इसमें भी आ रहा है, ए बी ई डी में भी ए डी आ रहा है, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि यहाँ से जो ए डी है वो बराबर है, ए डी बराबर है बी ई के, ठीक है, और ए डी जो है वो पैरेलल है, ए डी जो है वो पैरेलल है बी ई के, क्यों, अपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है भाई। जब आपने ए बी ई डी को पैरेललोग्राम प्रूव कर दिया तो ये साइड इसके पैरेलल भी होगी और बराबर भी होगी। इसी तरह से, इसी तरह से आपने बी ई एफ सी को भी तो पैरेललोग्राम प्रूव किया है भाई, ठीक है। इसी तरह से, इसी तरह से आपने क्या किया है, बी ई एफ सी दूसरे पार्ट में इसको पैरेललोग्राम प्रूव किया, ठीक है। आपने क्या किया हुआ है, बी ई एफ सी ये भी एक पैरेललोग्राम है, इज अ पैरेललोग्राम। इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब जो बी ई है, इसका मतलब जो बी ई है वो सी एफ के, ठीक है, वो सी एफ के बराबर होगा, और यही जो बी ई है, यही जो बी ई है ये बराबर पैरेलल भी होगा, ठीक है, ये पैरेलल भी होगा भाई, बी ई पैरेलल होगा सी एफ के, ठीक है। जैसे ही इतना हुआ, ठीक है, जैसे ही इतना हुआ तो आप क्या देख सकते हो, देखो यहाँ पर देखो, जैसे ही इतना हुआ, ठीक है, तो यहाँ पर जो देखो, यहाँ पर क्या है कि जो बी है वो ए डी के पैरेलल है और बराबर है, और यहाँ पर क्या है, बी जो सी एफ के बराबर है, ठीक है। तो बी ए डी के भी बराबर है, बी ई सी एफ के भी बराबर है। तो इसको अगर मैं वन बोलूँ, इसको टू बोलूँ, इसको थ्री बोलूँ और इसको फोर बोलूँ, ठीक है, तो यहाँ मैं कह सकता हूँ फ्रॉम, फ्रॉम वन एंड थ्री, ठीक है, एक और तीन को देखो जरा, ठीक है, एक और तीन को, यानी इसको और इसको, बी ए डी के ही बराबर है, बी सी एफ के बराबर है, तो इसका मतलब क्या है, ये तो सेम चीज़ है, तो मतलब ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे, यानी कि जो ए डी है वो बराबर हो जाएगा सी एफ के। और इसी तरह से अगर आप देखो फ्रॉम सेकंड एंड फोर्थ, ठीक है, सेकंड कौन है ये, फोर्थ कौन है ये, तो बी ए डी के पैरेलल है, बी सी एफ के पैरेलल है, मतलब ये दोनों किसी एक ही लाइन के पैरेलल है, एक ही लाइन सेगमेंट के पैरेलल है, तो आपस में पैरेलल होंगे। तो A D is parallel to C F, ठीक है ना, इधर वाला सेम है तो इधर वाला भी पैरेलल होगा, ठीक। तो यहाँ पर अब क्या हो गया, ए डी बराबर सी एफ और A D parallel to C F, यही चीज़ हमें प्रूव करनी थी। चौथे पार्ट में क्या है देखो, चौथे पार्ट में इसी से हो जाएगा। चौथा जो पार्ट है उसमें अगर आप देखो तो क्या लिखा है कि ए सी एफ डी को पैरेललोग्राम प्रूफ कर दो, ठीक है, किसको, ए सी एफ डी को। यहाँ पर देखो ए सी, ठीक है, अलग कलर लेता हूँ मैं इसको, ए सी एफ डी, इसको पैरेललोग्राम प्रूफ कर दो। तो भाई ये जो साइड है और ये जो साइड है ये आपस में बराबर भी है, पैरेलल भी है, तो पक्की बात है ए सी एफ डी क्या हो जाएगा, पैरेललोग्राम, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब चौथा पार्ट तो ऐसे ही हो गया, इसका मतलब A C F D is parallelogram, ठीक है, चौथा पार्ट तो हो गया, ठीक है। अगला ए सी बराबर डी एफ प्रूफ करो, ए सी बराबर, ए सी बराबर डी एफ। अब पांचवा पार्ट, ठीक है, पांचवा पार्ट क्या है, ए सी बराबर डी एफ। तो यार जब ए सी एफ डी, ठीक है, ए सी एफ डी पैरेललोग्राम हो गया, तो क्या ये जो है ए सी, ठीक है, क्या वो डी एफ के बराबर नहीं होगा? बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल हो जाएगा। छठा पार्ट क्या है उसकी बात करते हैं, ठीक है, अभी ये सारा मैं मिटा रहा हूँ। छठा पार्ट देखो, ठीक है, पांचवा पार्ट तक तो हो गया भाई। छठे पार्ट में बोला गया है कि जो ट्रायंगल ए बी सी है, ठीक है, जो ट्रायंगल ए बी सी है और डी ई एफ है, इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करो, ठीक है। तो ए बी सी कहाँ नजर आ रहा है आपको, ये रहा ए बी सी, और डी ई एफ कहाँ नजर आ रहा है, ये रहा। ये तो आप खुद भी कर सकते हो, ठीक है, आप खुद कर लेना। कैसे, देखो जो ए बी है वो डी ई के बराबर होगा, क्योंकि ए बी ई डी एक पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड बराबर होती है। इसी तरह से जो ये है ये तो इसके बराबर हमें गिवन ही था, और इसी तरह से जो ये है इसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये एक पैरेललोग्राम था, हमने प्रूव कर दिया बराबर, ठीक है। तो मतलब ये भी हम प्रूव कर चुके हैं, तो ये साइड इसके बराबर हो गई, ये साइड इसके बराबर, ये साइड इसके बराबर, साइड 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 से प्रूव कर लेना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है इसको करने के लिए पहले आपको मिड पॉइंट थ्योरम आनी चाहिए, जो मैंने शुरू में बताई, बताई थी, ठीक है। तो मिड पॉइंट थ्योरम एक बार और मैं रिवाइज करा देता हूँ हल्का सा। मिड पॉइंट थ्योरम में मैंने आपको क्या बताया था कि अगर आपके पास एक ट्रायंगल ए बी सी है, इस ट्रायंगल की कोई दो साइड का मिड पॉइंट ज्वाइन करते हो आप, मान लो ये इसका मिड पॉइंट मतलब ये टुकड़ा इसके बराबर, और ये इसका मिड पॉइंट मतलब ये टुकड़ा इसके बराबर, तो इनको ज्वाइन करने से एक मान लो आपके पास लाइन सेगमेंट बना ई एफ। तो अगर एक ट्रायंगल की किन्हीं दो साइड के मिड पॉइंट्स को हम ज्वाइन करते हैं तो जो ये लाइन सेगमेंट बना, ये सामने वाली यानी तीसरी जो यहाँ पे साइड है ट्रायंगल की, उसके पहली बात तो पैरेलल होगा, यानी E F is parallel to B C होगा, और ये उसी बी सी के आधे के भी बराबर होगा, यानी कि बी सी बाई टू होगा। मैंने क्या बोला, अगर हमारे पास एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल की किन्हीं दो साइडों के मिड पॉइंट्स को मिलाने से एक लाइन सेगमेंट बचता है, बनता है, तो ये लाइन सेगमेंट तीसरी साइड के पैरेलल और आधे के बराबर होगा। ये कहती है मिड पॉइंट थ्योरम। ठीक है, तो ये थ्योरम आपको आनी चाहिए। इसका प्रूफ अगर आपको देखना है तो मैंने अपलोड किया हुआ है, इससे जस्ट पिछली वीडियो इसके प्रूफ की है, तो आप देख सकते हो। अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। देखो पहले क्वेश्चन समझो, ठीक है, पहले क्वेश्चन समझो क्या बोला गया है। अब देखो इस क्वेश्चन में बोला गया है ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है, आप यहाँ फिगर में देख सकते हो, ठीक है, ये फिगर है इसकी, जहाँ पर ए बी सी डी, ठीक है, आप देख सकते हो एक क्वाड्रिलेटरल है, ए बी सी डी क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल है। इसके बाद बोला गया जहाँ पे पी क्यू आर एस जो है, ठीक है ना, जहाँ पर पी क्यू आर एस जो है, पी क्यू आर एस ये मिड पॉइंट्स हैं किसके, A B B C C D and D A के। मतलब जो पॉइंट पी है, जो पॉइंट पी है ये ए बी का मिड पॉइंट है, पॉइंट क्यू है बी सी का मिड पॉइंट, पॉइंट आर इसका मिड पॉइंट और पॉइंट एस ए डी का मिड पॉइंट है। इसके बाद बोला गया है A C is a diagonal, ठीक है, ए सी आप देख रहे हो, ये, ये क्या चीज़ है, ये एक डायगोनल है। हमें शो करना है, पहले पार्ट में शो करना है एस आर जो है वो ए सी के पैरेलल है, एस आर, ठीक है, यानी कि ये चीज़ पैरेलल किसके है, इसके, यानी कि ए सी के, और एस आर जो है वो हाफ है ए सी का, ये प्रूफ करना है। दूसरे पार्ट में प्रूफ करना है पी क्यू जो है एस आर के बराबर है, पी क्यू मतलब ये चीज़ और एस आर मतलब ये चीज़, ये दोनों आपस में बराबर हैं। और फिर प्रूफ करना है जो पी क्यू आर एस है वो एक पैरेललोग्राम है, पी क्यू आर एस यानी ये जो बन रहा है ये एक पैरेललोग्राम है, ये प्रूफ करना है। तो करते हैं भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है ये, अगर आपको मिड पॉइंट थ्योरम समझ में आ गई है तो। ठीक है, देखो यहाँ पर पहले पार्ट को देखो सिर्फ, पहले हमें गिवन क्या वो लिख लूँ, ठीक है, गिवन क्या है हमें लिख देता हूँ, टू प्रूफ आप लिख लेना। गिवन में क्या है, गिवन में है कि ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है, A B C D is a quadrilateral. इसके बाद हमें क्या गिवन है, P Q R S are mid points, ठीक है, P Q R S are mid points of A B B C C D and A D respectively, ठीक है, ये हमें पता है, ठीक है। टू प्रूफ आप लिख लेना क्योंकि उसमें बहुत जगह घेर लेगा वो। सीधा सीधा मैं पहला पार्ट कर रहा हूँ। पहले पार्ट में, पहले पार्ट में मुझे क्या प्रूव करना है, पहले पार्ट में प्रूव करना है कि जो एस आर है, ठीक है, वो ए सी के पैरेलल है और आधे के बराबर भी है। तो इसको हम कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल नज़र आ रहा है, ट्रायंगल ए डी सी, ठीक है, ये ट्रायंगल आपको नज़र आ रहा है। इसमें देखो तो मैं यहाँ पे लिखूंगा in triangle, in triangle A D C, in triangle A D C क्या हो जाएगा, S is, S is mid point of A D, S जो है वो ए डी का मिड पॉइंट है, and, and R is mid point of C D, R is mid point of C D. इसका मतलब क्या हो गया, देखो एस जो है वो मिड पॉइंट है, ठीक है, एस क्या है, मिड पॉइंट, ये भी मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट को जोड़ने से एक लाइन सेगमेंट बना एस आर, क्या बना, एस आर। ये ट्रायंगल की तीसरी साइड के क्या होगा, पैरेलल होगा, S R is parallel to A C, और एस आर जो होगा वो ए सी के आधे के बराबर भी होगा। कैसे, by, by mid point theorem, ठीक है, by mid point theorem, mid point theorem से क्या हो जाएगा, S R parallel to A C और S R half of A C, ठीक। दूसरे पार्ट में हमें क्या प्रूव करना है, दूसरे पार्ट को पढ़ो, दूसरे पार्ट में हमें प्रूव करना है पी क्यू और एस आर बराबर है, ठीक है। तो दूसरे पार्ट को करके देखते हैं कैसे करेंगे, ठीक है। दूसरा पार्ट भाई कैसे होगा, कैमरे में क्या दिख रहा है पूरा डायग्राम, हाँ ठीक है, तब भी थोड़ा इधर कर देते हैं, ठीक है, आप दिख रहा है क्या कैमरे में पूरा डायग्राम, हाँ ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे भाई पहले देखो हमें करना क्या है दूसरे पार्ट में, ये एस आर और ये पी क्यू ये बराबर दिखाने हैं। तो इसको हम कैसे करेंगे, देखो इसको हम करेंगे ऐसे, in triangle, in triangle A B C, A B C, in triangle A B C P and Q are mid point, ठीक है, P and Q R short में लिखता हूँ, मिड पॉइंट जगह कम लगेगी, mid point of A B and B C respectively, ठीक है। देखो पी ए बी का है, क्यू इसका है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया मिड पॉइंट थ्योरम से जो पी क्यू होगा वो पैरेलल होगा ए सी के, और जो पी क्यू होगा वो होगा हाफ ऑफ ए सी के, ठीक है। जैसे इतना हुआ, इसके बाद मैं क्या लिख सकता हूँ, इसके बाद देखो यहाँ पर एस आर जो है वो ए सी का आधा है और पी क्यू जो है वो ए सी का आधा है, ठीक है। तो अगर मैं इसको स्टेटमेंट वन बोलूँ या फिर फोर तक हम बोल चुके थे ना, तो इसको फाइव बोलूँ, इसको सिक्स बोल दूँ, इसको सेवन बोल दूँ और ये हमारा क्या हो गया एट, ठीक है। अब देखो ये तो इक्वेशन है लेकिन ये स्टेटमेंट है, यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं है, इक्वेशन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से आप सिक्स और सिक्स और एट को देखो, from six and eight, S R जो है ए सी का आधा है और पी क्यू भी ए सी का आधा है, तो एस आर और पी क्यू दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे क्योंकि सेम चीज़ के हाफ हैं ये, ठीक है ना भाई। एस आर भी ए सी का हाफ है और पी क्यू भी ए सी का हाफ है। यहाँ से देखो एस आर जो था वो ए सी का आधा था, ठीक है, एस आर क्या था, ये जो एस आर ए सी का आधा और पी क्यू भी ए सी का आधा, दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। और ऑल्सो, ठीक है, ऑल्सो, ठीक है, अगला पार्ट प्रूफ करने के लिए जो एस आर है वो भी ए सी के पैरेलल है, पी क्यू भी ए सी के पैरेलल है, दो चीज़ें सेम चीज़ के पैरेलल हो तो आपस में पैरेलल भी होंगी, ये पैरेलल हो गया पी क्यू के। अब एस आर पी क्यू के बराबर भी है, एस आर पी क्यू के पैरेलल भी है, एक ही जोड़ा बराबर और पैरेलल हो तो ये क्या बन जाएगा, पैरेललोग्राम बन जाएगा। और यही चीज़ हमें थर्ड पार्ट में प्रूव करनी थी, तो आप लिख लेना वो। तो इस वीडियो में इतना ही, आपका ये चैप्टर रिवाइज हो चुका है। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। Thanks for watching.